असलाम वालेकूं कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब बिल्कुल खेरियस से होंगे और अलहमदलिल्ला मैं भी ठीक हूं और आज की मेरी रेसिपी कौन सी है मैं कौन सी बनाने वाली हूं तो चलिए फिर उसकी इंग्रेडियन्स पर एक नजर मारते हैं आप देख लेते इसे आलो का पकोड़ा भी बोल सकते हैं भजी भी बोल सकते हैं और इसको मैने च्छिलके और एक balls में पानी डालकर रख दिया था ताके आलो हमारा काला नक पड़ जाए बहुत ही जल्दी काला हो जाता है इसके लिए पानी में डालना जरूरी है यहां पे लिए लिए ग्र कुरा सा तो आप इसे एक बार ट्राइक किजिएगा बिल्कुल बहुत अच्छा लगेगा तो मैं इस तरीके से लंबला मज़ा है अलू को ग्रेट कर लेती हूं और इसमें हाथ भी बहुत ही जल्दी करता है तो आप थोड़ा सा इसमें जबी भी कोई चीज ग्रेट किया करें तो देखे इस तरीके से मैं सारे अलू को ग्रेट कर ली हूं और फिर मैं आपको बताती हूं तो देखे मैंने यहां पर सारे अलू को ग्रेट कर लेती हूं और यहां पर मैंने लिया है मसाले यहां पर ली हूं हल्दी पाउडर है आधा चमच धनिया पाउडर है वह एक चम कोई बात नहीं चलेगा और यहां पर मैंने लिए आम चूर का पॉडर है आप इसके जगह पर भी यह नहीं है थोड़ी सी चाठ मसाला डाल दें और भी चलेगा और यहां पर बेसान लिए जो मैं जरूरत की हिसाब से इसमें एड करूंगे यह सुझी है याने किरावा तो इस हमारे पास नहीं है इसलिए मैंने थोड़ी सी सुझी डाला है बेसान डाल रही हूं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें एड करूंगी जरूरत की हिसाब से जितना में हमारा आलू कोड हो जाएगा मैं उतने ही इसमें यूज करूंगी तो चलिए इससे अच्छे से मिक्स कर ल देखिए इसमें मैंने पानी डाला है और इस तरीके का यह बन चुका है तो अब मैं लास्ट में सबसे नमक डाल रही हूं कि नमक डालने के बाद हमारा आलू जो है वह पानी छोड़ देगा अपना खुद से इसमें पानी नहीं डालना है दो मिनिट के बाद आप देखिए इस तरीके का एकदम गीला गीला सा अच्छा से बैटर बन जाएगा जितना में हमें भजिया पकड़ा जैसे हम बनाते हैं उस तरीके का बन जाएगा यहां पर हरा धनिया डाल रही हूं थोड़ी सी मैंने डाला है यह सफेद तील है अगर पसंद है तो डाले वरना स्कीप क हुआ तो तो एकजिख कर लेती हुआ करम अरी है जो इसे पकॉड़े को के तिछुड़ा ने करके ने तो देखिए मैंने सारे को इसमें डाल दिया है फ्राइ करने के लिए भजिया को और इसे मीडियम अधिलेम पे हमें फ्राइ करना है ऑर जब एक तरफ से अच्छे से ये गोल्डन ब्रॉण हो जाए फिर इसे पलट दीजिए अब उलट पलट करके इसे अच्छे से आपको फ्राइई करना है गोल्डन ब्रॉन तो ये एक तरफ से सीग गया है अच्छे से फ्राइई हो गया है तो मैं इसे पलट दे रही हूँ कलर बहुत बेहतरीन आया है माशाला तो चलिए यह फ्राई हो चुका है अब मैं इसे निकाल लेती हूँ अच्छे से एक स्ट्रा तेल निकाल लीजिए उसके बाद इसमें एक प्लेट में टीशू पेपर पे आप निकाल लीजिए और बिल्कुल यह खाने के लिए रेडी है हमारा भजिया आलू का उमीद करती आप लोगों को बहुत पसंद आएगा इसी तरीके से आप बनाईए और अपनी घरवालों को खिलाईए उमीद करती हूं आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा एक बार इस तरीके से मेरे स्टैल से आप जरूर टराई कीजिएगा इसे चाय के साथ खाएए किसी चटने के साथ खाएए सोस के साथ खाएए खाने में बहुत मज़ा आता है बहुत मज़ेदार लगता है बहुत ही क्रिस्पी होता है क्रुकुरा होता है तो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा शेर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फिर मैं मिलूंगी अगली वीडियो में तो बस आज के लिए थी अल्ला हाफीज